हेलो गुड इवनिंग, मैं Pawan Rao YouTube channel maths with Pawan Rao में आपको पढ़ा रहा हूँ height and distance. तीन वीडियोस हम लोग बना चुके हैं, ये वीडियो नंबर चार है और इसके बाद मैं आप लोगों को करवाऊंगा 2017 मेंस में जो क्वेश्चंस आए थे उनको, और वो देखना ये क्वेश्चंस करने के बाद वो क्वेश्चन आपको कितने आसान लगेंगे, वो हम लोग अपनी अगली क्लास में कल पढ़ेंगे। आज की क्लास में हम लोग कुछ क्वेश्चंस करते हैं, 15 तक के क्वेश्चंस मैं कल आपको करवा चुका था। इस टाइम हम लोग देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 16। 16 नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है, आपके सामने क्वेश्चन है, आप लोग पढ़ लीजिए। और जैसा कल आप लोगों को बताया था मैंने, यहाँ पर जब भी ऐसा हो तो जब भी ऐसा हो तो एक्सटीरियर एंगल वाली थ्योरम लगती है। ये अगर टू थीटा हो तो ये एक्सटीरियर एंगल हो गया, ये थीटा है, ये टू थीटा है, तो ये कोण भी थीटा होगा, क्योंकि बाह्य कोण अंत अभिमुख कोणों के योग के बराबर होता है। ये बात आप लोग ध्यान रखना। थर्टीन मेंस में भी इस पर बेस्ड क्वेश्चन आया था, इस पर बेस्ड क्वेश्चन, तो इसको याद रखना। और जैसा आप लोगों को पता है, मैं ऑफलाइन पढ़ाता हूँ Mother's Education Hub Jaipur branch पर, और ऑनलाइन मैं पढ़ा रहा हूँ अनअकेडमी प्लस पर। जो जो भी स्टूडेंट मुझे अनअकेडमी प्लस पर ज्वाइन करना चाहे तो आप लोग एक referral code maths with Pawan Rao लिखना, जिसमें आपका फीस में डिस्काउंट हो जाएगा। कोड है maths with Pawan Rao without space. जो भी स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहे अनअकेडमी प्लस पर मैं लाइव पढ़ाता हूँ, तो आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पर अब आइए हम लोग क्वेश्चंस पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, 15 तक कल मैं आपको करवा चुका था। अच्छा क्वेश्चन है ये वाला। एक स्तंभ के शिखर से क्षितिज पर स्थित ए बी सी तीन बिंदुओं का उन्नयन कोण angle of elevation three point A B C, English medium वाले भी पढ़ लीजिए साथ साथ, अल्फा टू अल्फा और थ्री अल्फा है। यदि स्तंभ का फुट पॉइंट पी है तो three A B square equals to four P B square दिया हुआ है और A B equals to hundred. देखना ये ऐसा अपने पास है ए बी व सी बिंदुओं पर, ए बी व सी पर, ये पॉइंट ए पर अल्फा है, बी पॉइंट पर टू अल्फा है और ये सी पॉइंट पर दिया हुआ है थ्री अल्फा। कोशिश करना सभी लोग इसको समझने की कि अच्छे से आप लोग समझ पाओ, ढंग से आप लोग कर पाओ। A B equals to hundred दिया हुआ है और ए बी इक्वल्स टू जो गिवन है, A B equals to hundred भी गिवन है और साथ ही हमें दिया हुआ है कि three A B square equals to three A B A B square equals to four P B square. तो हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं three A B square, A B का मान अगर हंड्रेड रखोगे तो हंड्रेड का स्क्वायर जो होगा वो होगा टेन थाउजेंड बराबर फोर पी बी स्क्वायर। तो यहाँ से चार से कट जाएगा ये दो हज़ार पाँच सौ टाइम पच्चीस बार, तो पी बी का जो मान आ जाएगा वो आ जाएगा फिफ्टी रूट थ्री।
पी बी की जो वैल्यू अपने पास आ गई है, ये पॉइंट फुट पॉइंट दिया हुआ है पी, और यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू आ गई है और ये दी हुई है सौ। अब ध्यान देना, जैसा मैंने समझाया और मैंने कहा है कि ये कॉन्सेप्ट काफ़ी जगह लगेगा, ध्यान रखना। ये टू अल्फा है, अच्छे क्वेश्चन में लगता है ये, ये अल्फा है तो exterior angle always sum of interior opposite के बराबर होता है, बाह्य कोण अंत अभिमुख कोणों के योग के बराबर होता है। तो ये टू अल्फा है तो ये कितना होगा अल्फा। और यहाँ से यहाँ तक ये वाला जो है, यहाँ से यहाँ तक ये अपने पास आ चुका है fifty root three, P B का मान फिफ्टी रूट थ्री, और ये अल्फा के सामने ये सौ है तो ये भी सौ होगा। इसको मैं एक बार ओ नाम दूँ, मैं ओ बी और पी ट्रायंगल की अगर बात करूं या ओ बी पी ट्रायंगल की बात करूं तो अपने पास बेस है, समझना इसको, बेस फिफ्टी रूट थ्री है। कैसे आया ये चीज़, यहाँ पर उस फॉर्मूले में हम लोगों ने वैल्यू पुट की और यहाँ से ये सोल्व करके यहाँ से ऐसे आया, ये फिफ्टी रूट थ्री है और हाइपोटेनस भी है। बेस और हाइपोटेनस का रेशियो किस में होता है, आप कहोगे साइन में होता है, तो क्या हम लोग साइन लिख सकते हैं क्या? नहीं, कोस में, बेस और हाइपोटेनस कोस में होता है। क्या लिख सकते हैं क्या कि कोस टू अल्फा बराबर बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो कोस टू अल्फा बराबर क्या लिखा जा सकता है कि रूट थ्री बाई टू, और cos root three by two कितने डिग्री पर होता है, तीस डिग्री पर, तो टू अल्फा बराबर तीस डिग्री आ गया, तो अल्फा कितने डिग्री आ गया, फिफ्टीन। अल्फा पंद्रह डिग्री आ गया तो ये अपने पास हो गया तीस डिग्री, ये हो गया अपने पास फिफ्टीन डिग्री और ये हो गया अपने पास फोर्टी फाइव। ये अगर तीस डिग्री आ गया है तो पहले तो मुझे बताओ थर्टी आते ये कौन कितने डिग्री होगा, सिक्सटी। तो इस ट्रायंगल की एक बार इसको भूलो, वापस बना देंगे इसको, एक बार इसको भूल जाओ। इस ट्रायंगल की अगर हम लोग बात करें, ये थर्टी है, सिक्सटी के पास वाली साइड छोटी या बड़ी, आप कहोगे सर छोटी होती है, तो ये फिफ्टी रूट थ्री है तो क्या ये फिफ्टी होनी है क्या, ठीक है। अब ये कौन फोर्टी फाइव है सी पर, और ये अगर फोर्टी फाइव है तो ये भी फोर्टी फाइव, तो ये अगर फिफ्टी है तो ये भी कितना होना है, फिफ्टी। हम लोगों से जो वैल्यू पूछी है वो आप लोगों को पीसी का मान ही पूछा है, तो आंसर आ गया फिफ्टी। अच्छा क्वेश्चन था, आसान भी था, तो आप लोग इसको अगर नहीं समझ में आया है तो एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार वापस देखिए, जिससे आपको सही समझ में आए। अगला क्वेश्चन मैं आप लोगों को समझाता हूँ। क्वेश्चन नंबर अगला है सेवनटीन नंबर। सेवनटीन नंबर में लिखा हुआ है एक मीनार के दक्षिण में कोई पॉइंट स्थित है और एक अपने पास पूर्व में कोई पॉइंट स्थित है। एक तो अपने पास साउथ में है और एक अपने पास ईस्ट में कोई भी पॉइंट है जो कौन बना रहे हैं, अल्फा और बीटा। यहाँ से एक दक्षिण में कोई पॉइंट है, साउथ में है एक पॉइंट ए है, और यहाँ से एक ईस्ट में कोई पॉइंट है जो बी है। और मीनार अपने पास इस प्रकार से बनी हुई है, यहाँ से इस टाइप से अपने पास मीनार बनी हुई है यहाँ पर। तो यहाँ से ध्यान रखना, ये इधर वाला जो कोण है वो तो अल्फा है, ये इधर वाला कोण अल्फा है, और यहाँ से ये कोण बीटा है। कैसे, अगर हम लोग टू डी का डायग्राम बनाएं तो टू डी का डायग्राम ऐसे, अगर हम लोग पहले मीनार बना लें, ये मान लो एच है, तो यहाँ से एक पॉइंट दक्षिण में मान लो ए, और यहाँ से एक ईस्ट में मान लो बी। इसके साथ कोण अल्फा है और ये कोण है नब्बे डिग्री, ये कोण अल्फा और ये कोण है बीटा, और दोनों के बीच की जो दूरी दी हुई है वो हम लोगों को दी हुई है डी। समझ में अपने आप ही आएगा, वापस ध्यान देना एक बार, खुद ही समझ में आएगा, कोशिश करना समझने की। अल्फा जब भी एंगल के पास वाली साइड को, एंगल के पास वाली साइड को हम लोग लिखते हैं कोट में, तो ये वाली जो साइड होगी ये तो होगी, ये एच है, तो ये एंगल के पास वाली साइड को लिखते हैं कोट में, तो एच कोट अल्फा। और ये वाली जो साइड होगी ये अपने पास यहाँ से यहाँ तक ये पॉइंट ओ मान लो, ये होगी एच कोट बीटा। तो और ये कोण इन दोनों के बीच में नब्बे डिग्री है, तो हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, H square cot square alpha plus H square cot square beta बराबर D square. H square common आ जाएगा तो एच स्क्वायर बराबर होगा D square upon cot square alpha plus cot square beta. Root लोगे तो ये रूट लोगे तो इधर से रूट करोगे तो ये हट जाएगा और ये अपने पास ये आंसर आ जाएगा। मुझे पता है कि बहुत सारे लोग जो देख रहे हैं वीडियो, काफ़ी सारे लोगों को ये चीज़ समझ में नहीं आई। अब मैं आपको वापस समझाता हूँ। ये कोई भी मीनार है इस टाइप से, ये जो एच है ना ये ऐसे है, जो आप लोग देखोगे ये एच जो है वो इस प्रकार से है। यहाँ पर कोई भी पॉइंट है साउथ में जो ए पॉइंट है, तो ये यहाँ पर बनाया गया कोण अल्फा है। ये जो मार्कर की हाइट है ये एच है, ये यहाँ से यहाँ मिला है तो यहाँ पर कोण अल्फा है। ये थ्री डी का डायग्राम है। अब जैसे ये ऊपर उठेगा ये ए पॉइंट यहाँ पर है, अगर ऐसे बनाओगे तो ये जो ए पॉइंट है वो यहाँ पर आगे सामने की तरफ है, बी पॉइंट इधर है। तो मैं ऐसे अगर बनाऊँ तो ये अपने पास एच अगर है और इसके पास ए के पास वाला कोण अल्फा है तो ये होगा एच कोट अल्फा। और इससे ईस्ट में कोई पॉइंट है बी जिससे कोण बीटा है तो ये होगा एच कोट बीटा। और H square plus cot square, यहाँ दूरी दी हुई है डी, तो ये एच अगर है तो इधर ये एंगल के पास वाली साइड, क्योंकि यहाँ पर अल्फा बन रहा है ऊपर हवा में, यहाँ से इसको बांध दिया जाए तो ये अल्फा बन रहा है तो एच कोट अल्फा, इधर वाला एच कोट बीटा, दोनों का यहाँ पर दोनों के बीच में नब्बे डिग्री का कोण, साउथ में और ईस्ट में दोनों में नब्बे डिग्री का कोण होता है, पाइथागोरस थ्योरम लगा दिया, ये आ गया। समझने की कोशिश करना, बार बार देखो वापस, दोनों तरीके से मैंने बता दिया है थ्री डी में भी, और इसको उठाकर यहाँ से पकड़कर ऐसे घुमाओगे तो ऐसे डायग्राम बनेगा, बोर्ड पर लगभग ऐसे बनाना पड़ेगा। चलो अगला क्वेश्चन मैं आप लोगों को समझाता हूँ। क्वेश्चन नंबर 17 के बाद 18 नंबर देखिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर 18 लिखा हुआ आपके सामने आ गया है, इसको आप लोग पढ़ लीजिए। एक सीधी सड़क मीनार की दिशा में चल रही है, 100 मीटर बिंदु से कार चालक द्वारा देखा गया कि उन्नयन कोण 30 डिग्री है और 5 सेकंड बाद 60 डिग्री हो जाता है एंगल ऑफ एलिवेशन। तो हम लोगों से पूछा गया है कि कार की गति बताइए, और ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, ध्यान रखना आप लोग, इस टाइप के क्वेश्चंस अपने सामने आएंगे। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर 18 अपने पास लिखा हुआ है। पहले एंगल ऑफ एलिवेशन, एक मीनार से के पास से रोड गई हुई है, ये एंगल ऑफ एलिवेशन 30 डिग्री है, 100 मीटर की दूरी पर है कार।
और बाद में एंगल ऑफ एलिवेशन जो हो जाता है वो 60 डिग्री। तो सबसे सही तरीका, वैसे Trigonometry भी लगा सकते हो, एच मान लो और फिर Trigonometry लगा दो, या सबसे सही तरीका है क्या रेशियो अपने पास वन इस टू टू होता है, याद है क्या? तो यहाँ से टोटल 100 दिया हुआ है, तो ये जो दूरी होगी वो डिस्टेंस होगी अपने पास 200 अपॉन 3 मीटर। 100 को एक अनुपात दो में अगर बांटोगे तो इधर वाली डिस्टेंस ये यहाँ से यहाँ तक की दूरी वो 5 मिनट में कवर की है उसने। ये जो डिस्टेंस है उसने 30 डिग्री है और 5 सेकंड मीनार की तरफ चला तो एंगल ऑफ एलिवेशन होने, होने लग गया 60 डिग्री। तो यहाँ पर ये दूरी अगर निकालनी है तो टोटल 100 के नीचे टोटल के नीचे टोटल 3, ये चाहिए तो गुना कर देंगे 1 से, ये चाहिए तो 2 से, 3 कहाँ से आया 1 प्लस 2, तो डिस्टेंस तो ये आ गई और टाइम 5 मिनट है, 5 मिनट का मतलब 300 सेकेंड। तो क्या आप लोग यहाँ से स्पीड फाइंड आउट कर सकते हो क्या? स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस, डिस्टेंस ये है अपॉन टाइम, टाइम ये 300, ये मीटर पर सेकंड आएगा, इसको किलोमीटर पर आवर में बदलना है तो गुना करना पड़ेगा एटीन बाई फाइव से, दो जीरो से दो जीरो कट गया, तीन गुना तीन नौ से ये कट गया अपने पास 2 बार। किलोमीटर पर आवर में अगर बदलना है तो गुना करना पड़ेगा एटीन बाई फाइव से, तो 5 सेकंड दिया हुआ है, ध्यान रखना है, मिनट की जगह ये हम लोगों को 5 सेकंड ही दिया हुआ है क्वेश्चन में, मिनट दे तो आंसर ये होगा, सेकंड ही दिया हुआ है तो हम लोग लिखेंगे दो सौ बटे तीन और पाँच गुना eighteen by five kilometre per hour में बदलने के लिए। तो 25 से ये कट जाएगा कितनी बार, 8 बार, और ये 3 से कट जाएगा कितनी बार, 6 बार, तो आंसर कितना आ जाएगा 48 किलोमीटर पर आवर। ये अपना आंसर है। ये 5 मिनट देता तो आंसर वो होता, लेकिन क्वेश्चन में 5 मिनट नहीं 5 सेकंड ही गिवन है, तो ये अपना आंसर है क्वेश्चन नंबर 18 का। आसान क्वेश्चन था, जब भी 30 और 60 होते वन इस टू टू का रेशियो याद रखना, नहीं तो फिर आपको एंगल दे, तब मैं बता चुका हूँ कि 45 दे तो भी क्या करना है, वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को सिखा चुका हूँ। अगला देखिए आप लोग क्वेश्चन नंबर इसमें लिखा, और आपको ध्यान रखना ये 30 की जगह ये 45 60 नहीं दे, मान लो ये 30 दे दे और फिर 45 दे दे, यही क्वेश्चन पहले वाला अगर ऐसे दे दे तो, तो फिर ये 30 अगर है तो ये 100 है तो 60 के पास वाली साइड कितनी होगी, हंड्रेड बाई रूट थ्री। तो ये हंड्रेड बाई रूट थ्री है तो ये भी हंड्रेड बाई रूट थ्री होगा क्योंकि 45 डिग्री का कोण है, तो इधर वाला होगा hundred minus hundred by root three. ये डिस्टेंस फिर आगे, क्योंकि हमें डिस्टेंस निकालनी है, डिस्टेंस अगर 30 और 60 है तब तो वन इस टू टू, इसके अलावा 45 और 30 दे दे तो फिर ऐसे कर लेंगे, ये भी आसान ही होगा। नेक्स्ट देखिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 19, 19 नंबर देखिए।
उन्नीस में लिखा हुआ है, एक भवन के शीर्ष तथा भवन के शीर्ष पर स्थित चिमनी के उन्नयन कोण, एक तो अपने पास बिल्डिंग है और उसके ऊपर कोई चिमनी स्थित है, दोनों का उन्नयन कोण एक्स और 45 डिग्री है। ये कोई भी भवन है देखना, और इसके ऊपर कोई चिमनी स्थित है। यहाँ पर एंगल ऑफ एलिवेशन किसी भी पॉइंट से, ये तो दिया हुआ है एक्स, और टॉप के साथ एंगल ऑफ एलिवेशन जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है 45, ठीक है ना। अब लिखा हुआ है चिमनी की ऊंचाई मीटर में कितनी होगी, भवन की ऊंचाई अगर एच है, भवन की ऊंचाई एच है, ये जो डिस्टेंस है यहाँ से यहाँ तक ये एच है, तो मुझे ये बताइए ऐसे क्वेश्चंस भी जब एक्स पैंतालीस आ जाए, ऐसे क्वेश्चन भी जल्दी करना मैं सिखा चुका हूँ। कैसे, मैंने आप लोगों को बताया था कि एंगल के पास वाली साइड को हमेशा कोट में लिखते हैं, तो ये अगर एच है यहाँ से यहाँ तक तो इसको लिखेंगे एच कोट एक्स, और ये 45 है तो ये भी 45 होगा, और 45 हो गया तो मुझे बताइए ये एच कोट एक्स है तो पूरा कितना होगा, ये पूरा एच कोट एक्स होगा, क्योंकि कोण 45 हो तो दो साइड बराबर होती हैं। तो ये अगर चिमनी की हाइट निकालनी है तो एच कोट एक्स में से माइनस कर लो आप लोग एच, अपना आंसर आ जाएगा। तो ये था क्वेश्चन नंबर 19। अगला क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं, चलो आसान सा क्वेश्चन है, कौन अगर आप लोग इसको कॉन्सेप्ट लगाओगे, लिख लोगे, तरीके अगर आपको पता है तो क्वेश्चन आसान होता है। अगला हम लोग करते हैं 19 के बाद क्वेश्चन नंबर 20। 20 नंबर में लिखा हुआ है एक एस सेंटीमीटर लंबे व्यक्ति की छाया पी है और जब सूर्य का उन्नयन कोण अल्फा है, क्यू सेंटीमीटर की लंबाई होती है जब सूर्य का उन्नयन कोण बीटा है, और बीटा बराबर दिया हुआ है 3 अल्फा। देखो ये यहाँ पर पहले कोण था अल्फा, व्यक्ति की लंबाई दी हुई है एस, अगर अल्फा कोण है तब तो पी है, ये छाया इधर बनेगी, ये पी है, ये व्यक्ति है और छाया यहाँ पर बनेगी तो ये पी है, और फिर बीटा हो जाता है तब छाया क्यू है। तो यहाँ पर हम लोगों से पूछा है ऑप्शन कौन सा ठीक है, तो कुछ सभी ऑप्शन इस फॉर्म में दिए हुए हैं पी माइनस क्यू की फॉर्म में, तो हमें पी निकालना है, क्यू निकालना है, माइनस करते आंसर आ जाएगा। पी की वैल्यू क्या होगी, एंगल के पास वाली साइड को कोट में, क्यू की वैल्यू क्या होगी अपने पास, क्यू की वैल्यू होगी एस कोट थ्री अल्फा, और सभी ऑप्शन पी माइनस क्यू की फॉर्म में है, तो पी है S cot alpha minus Q है एस कोट थ्री अल्फा, ये अपना आंसर है। एस अगर कॉमन ले लें ऑप्शन मैच करने के लिए तो ये one upon tan alpha, answer तो वैसे यही है लेकिन ऑप्शन टेन में दिए हुए हैं।
ये अपना आंसर होगा जो कि ऑप्शन आ जाएगा अपने पास थर्ड सी ऑप्शन, ये अपना आंसर। तो ये था अपने पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो कि आसान क्वेश्चन था। और अगला क्वेश्चन जब आप लोग देखोगे तो मीनार ही इसमें झुकी हुई है। जब मीनार खुद ही झुकी हुई हो तो ऐसे क्वेश्चंस को हम लोग कैसे करते हैं, आइए समझते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन आप लोग पढ़ लीजिए, हिंदी मीडियम वाले हिंदी में और इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश में। एक मीनार के दक्षिण में दो स्टेशन स्थित हैं और मीनार का आधार उत्तर की ओर झुका हुआ है। दोनों स्टेशन की जो दूरी है वो ए और बी है और उन्नयन कोण मीनार के शिखर से उन्नति कोण अल्फा और बीटा है। देखो यहाँ पर अपने पास ये इस ये कहा है कि मीनार दक्षिण में झुकी हुई है, ऐसे कोई मीनार है जो ऊपर नॉर्थ में झुकी हुई है और इसके विपरीत साइड दक्षिण में दो स्टेशन है, साउथ में दो स्टेशन है, मतलब विपरीत साइड है स्टेशन। तो हम लोग जब बोर्ड पर बनाएंगे तो मीनार को ऐसे झुका हुआ है ऐसे बना लेते हैं। ये कोण यहाँ से अपने पास ए दूरी पर तो अल्फा है और अपने पास बी दूरी पर जो कोण है वो है बीटा। और हमें इसका कोटेंजेंट पूछा है, हमें इसका कोट थीटा पूछा है। तो अगर हमें इसका कोट थीटा पूछा है, कोटेंजेंट अगर पूछा है, मतलब हम लोगों से पूछा है कि कोट थीटा बराबर क्या होगा, तो कोट थीटा आंसर जो होगा अपना कोट थीटा बराबर होगा h upon x, x upon h, यही अपना आंसर है। इस मीनार का कोटेंजेंट पूछा है, कोट थीटा पूछा है, तो cot theta x upon h ये अपना आंसर है। लेकिन एक्स भी मैंने माना है और एच भी मैंने माना है। हमेशा ध्यान रखना, ये तो हमेशा ही होगा, जो चीज़ें आप लोग खुद ने मानी है उसमें कभी भी आंसर नहीं दे सकते। कोटेंजेंट पूछा है, मीनार अब की बार झुकी हुई है तो नब्बे डिग्री का कोण तो बनाना जरूरी है। इसको एच मान लिया, इसको एक्स मान लिया, तो कोट थीटा बराबर होगा एक्स अपॉन एच। अब देखिए आप लोग, हमें ए बी अल्फा और बीटा में ही आंसर देना है, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ से, कोट अल्फा बराबर क्या लिख सकते हैं, कोट अल्फा बराबर हम लोग लिख पाएंगे a plus x upon h, और कोट बीटा बराबर हम लोग लिख पाएंगे b plus x upon h. Cot alpha और कोट बीटा दोनों लिख लिया हम लोगों ने, कोट अल्फा और कोट बीटा, बी नहीं बीटा। तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कोट अल्फा बराबर a by h plus x by h, और यहाँ से कोट बीटा बराबर आप लोग लिख सकते हो b by h plus x by h.
ये हम लोग लिख सकते हैं, ये आपको बात समझ में आ रही है। अब अपने पास एक्स बाई एच की जगह आप दोनों जगह कोट थीटा लिख दो, तो कोट थीटा अगर लिखेंगे और कोट थीटा इधर भी ले आओ तो cot alpha minus cot theta बराबर ए बाई एच, और यहाँ भी कोट थीटा रखोगे तो cot beta minus cot theta बराबर बी बाई एच। अभी भी एच बचा हुआ है, दो इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड नाम दे सकते हो, अभी भी एच बचा हुआ है। एच को हटाने के लिए बताओ क्या करें, एच को हटाने के लिए आप बोलोगे सर डिवाइड कर दो, तो डिवाइड कर देंगे पहले को दूसरे से, तो ये बन जाएगा cot alpha minus cot theta upon cot beta minus cot theta equals to A by B. Cross multiply करोगे B cot alpha minus B cot theta बराबर A cot beta minus A cot theta. ये इधर आएगा, ये वाला ए कोट थीटा इधर आ जाएगा, तो अपने पास कोट थीटा तो यहाँ कॉमन आ जाएगा और अंदर बचेगा ए माइनस बी, और ये होगा A cot beta minus B cot alpha, और ये ए माइनस बी नीचे जाएगा तो कोट थीटा बराबर चला जाएगा A minus B. A cot beta minus B cot alpha upon A minus B, ये अपने पास आंसर है। या दोनों को भी वो बदल सकता है, B cot alpha minus A cot beta, दोनों को वो उल्टा करके भी लिख सकता है। ये बात आप लोग ध्यान रखना, माइनस नीचे से भी और ऊपर से भी। तो कुछ स्टूडेंट इसको याद कर लेते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं यही क्वेश्चन आया, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि ऐसा होता है, ये अपना आंसर होगा। ये बात आप लोग ध्यान रखना। तो इसको दोनों को ही उल्टा कर लो, क्यों? क्योंकि एंगल अपने पास अल्फा बड़ा है, तो हम लोग क्या करेंगे, एक B cot alpha minus A cot beta, क्योंकि बड़ी वैल्यू बी है, बी की वैल्यू बड़ी है, तो बी माइनस ए, इसको ऐसे हम लोग लिख लेते हैं। तो ये अपना आंसर आ जाएगा। दोनों को ही उल्टा कर लिए, इधर से माइनस कॉमन, इधर से भी माइनस कॉमन। तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चंस। कल मैं आपको समझाऊंगा, देखना अब इतने क्वेश्चंस करने के बाद आप लोग 2017 मेंस के जो height and distance के क्वेश्चंस हैं वो आपको कितने आसान लगने शुरू होंगे, किस टाइप के क्वेश्चंस होंगे, आप लोग खुद चेक करना कि खुद कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे। 18 क्वेश्चंस थे लेकिन बड़े जल्दी सोल्व होंगे, आप वो खुद चेक करना। तो उसके बाद height and distance के मैं 10-15 क्वेश्चन 2017 मेंस के करवाने के बाद और करवा दूंगा, और फिर ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। फिर जो जो Trigonometry है उसके क्वेश्चंस के बीच बीच में मैं कभी कभार वीडियोस आप लोगों के लिए बनाता रहूँगा। ओके, thank you. कल शाम को मिलते हैं। आज की क्लास में सिर्फ इतना ही।